दोस्तो आचारी चान के की नीतियां संसार की सर्वसेष्ट नीतियों में से एक मान जाते हैं आचारी चान के सेष्ट रते सास्त्री उनी के साथ साथ एक मान राजने ते गिवं कूटने ते किती उनके द्वार बताई गई जानक निती को सीखने से आप जीबन किसी समस्य आपको आसानी से सुलजा सकते हैं साथी साथ जानक निती का ग्यान आपके लक्ष को पूरा करने में सैक से दो सकता है जिस किसी को प्यार में दोका मिला हो चाय वो इस्तरी हो या परोसो तो आज का यह उपाय जरूर किजेगा यदि किसी लड़की को प्यार में दीबानी बनाना हो या पर किसी साधी सुधा औरत को अपने प्यार में बेचन करना हो तो आज के सुपाय को करके किसे को भी अपने बस में कर सकते हैं अपने प्यार में बेचान कर सकते हैं इसमें आपको किसे भी मंद्र की जरुवत नहीं है सर्फ तुलसी का पत्ता आपको चाहिए और आसानी से सुपाय को कर सकते हैं तो दोस्तो आईए जान लेते हो भाई के बार में दोस्तो सबसे पहले आप साथ तुलसी के पत्ते आपको लिनाए तुलसी के पत्ते लेकर आपको एकंत जगे में आपको बैठ जानाए और साथ तुलसी के पत्ते को साप करके अपने सामने रख लेजिए और सातों पतों पर उस सोरत ये लड़की का नाम लिख देगे जिसे अपने बस्क में करना चाहते हैं जिसे अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं सातों पत्तों पर नाम लिखने के बाद दूदो चावल का दाना सातों पत्तों पर रख दें तोड़ी तोड़ी मत्रा में लाल चंदन रख देंगे उसकी बाद में उस स्थरी का ग्यारा बाद नाम लिखकर के उस पर फूंख मार दें इसके बाद तुलसी के साथों पत्तों को कैसे भी बेहते हुए पानी में भाद है जैसे ये उपाय कर लेंगे वो सुरत है लड़की पर परवाप पढ़ना आरम हो जाएगा वो आपके बस मोह हो जाएगी उस तो इस उपाय को एक बार बस से करें जिससे आप अपने प्यार को अपने महबत को अपने सच्चे प्यार को बस से पा सकें तो दुस्तों इस उपाय को सही नहीं आते हम सच्चे सरद्धा से एक बार बस से करिएगा तो आज के इस वीडियो में बस अपनाए वीडियो आपको कैसा लागा नीच कमेंट बोक्स में जरूर लेखिए अगर आप बगवान सरी किशना जीके सचे भकते हैं तो नीच कमेंट बोक्स में जै सरी किशना रादे रादे जरूर लेखें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद